बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं chicken peri peri bytes की रेसिपी। ये recipe whole chicken में भी बनाई जाती है और chicken के लेग पीस से भी बनाई जाती है। हम ये बना रहे हैं boneless chicken से। अगर आपके घर में कोई छोटी मोटी सी दावत है तो स्टार्टर के तौर पे भी आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी हम तैयार करेंगे, उसके साथ बनाएंगे peri peri का सॉस। तो चलिए फिर किचन में चलते हैं और ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो peri peri chicken bites बनाने के लिए हमने ले ली है ये half kg chicken, boneless chicken है। इसके हमने बहुत ज़्यादा छोटे पीस नहीं किए हैं, थोड़े बड़े पीस रखे हैं। तो इसको अच्छे तरीके से हमने वाश कर लिया था। अब chicken को कर लेते हैं marinate. तो marination के लिए हमने जो जो चीज़ें लेनी है वो हम आपको बता देते हैं। तो हमने सबसे पहले तो ले ली है एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च और दो ली हैं हमने कश्मीरी मिर्चें और एक दरमियानी साइज़ की प्याज। कश्मीरी मिर्च की जगह आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन कश्मीरी मिर्च से ये होगा कि हम जो peri peri का मसाला तैयार कर रहे हैं ये लाल कलर का बनेगा, नहीं तो फिर ब्राउन हो जाएगा, उसका टेस्ट भी थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब कुछ dry spices हम इसके अंदर डालेंगे। तो dry spices में हमने ले ली है एक चाय का चम्मच काली मिर्च, एक चाय का चम्मच ही हमने लिया paprika powder और एक चाय का चम्मच musterd powder. Paprika powder अगर नहीं हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, कश्मीरी मिर्च भी डाल सकते हैं इसके अंदर। और एक खाने के चम्मच इसके अंदर हमने डाल दिया है नमक। और ये oregano की पत्तियाँ हैं हमारे पास, तो आधा चाय का चम्मच हमने oregano की पत्तियाँ डाल दी हैं। और दो खाने के चम्मच हम इसके अंदर डालेंगे वाइट सिरका। बहुत ही यमी सा हमारा ये मसाला तैयार होगा और इसी से हम बनाएंगे बहुत ही यमी सा peri peri का सॉस। तो इन तमाम चीज़ों को चॉपर में डाल के हमने पीस लिया है। तो चॉपर में हमने पीसा था लेकिन बहुत ज़्यादा बारीक नहीं हुआ था, फिर हमने इसको ब्लेंडर के जग के अंदर डाल के भी blend किया तो इस तरह से बिल्कुल बारीक सा इसका पेस्ट बन गया है। तो ये peri peri का मसाला तो हमारा तैयार हो गया है। अब chicken को marinate कर लेते हैं इस मसाले से। तो थोड़ा सा oil इसके अंदर हमने डाल दिया है, तो दो खाने के चम्मच इसके अंदर cooking oil डाल के इसको mix कर लिया है। अब chicken को marinate कर देंगे और आधे से एक घंटे के लिए इसको रेस्ट पे छोड़ देंगे। तो तीन से चार सर्विंग स्पून हम इस chicken के अंदर डालेंगे। आप टेस्ट कर लीजिएगा, अगर आपको कम लगे तो आप इसके अंदर ये मसाला बढ़ा सकते हैं। और थोड़ा सा मसाला हम बचा लेंगे जो कि हम बनाएंगे peri peri का सॉस उसके लिए। तो बॉल को कवर करके रख देते हैं, चाहें तो फ्रिज में भी आप इसको रख सकते हैं या अगर मौसम ठंडा है तो आप रूम टेम्परेचर पे भी इसको रख दें marination के लिए। तो एक घंटे के लिए इसको रेस्ट पे छोड़ देते हैं और बना लेते हैं peri peri का सॉस। तो peri peri का सॉस बनाने के लिए हमने ले लिया है एक cup के करीब दही और जो हमने peri peri का मसाला तैयार किया था तो उसमें से दो सर्विंग स्पून हम इसके अंदर डाल देते हैं। अगर ज़्यादा स्पाइसी सॉस चाहिए आपको तो इसके अंदर आप बढ़ा सकते हैं मसाले को। और ये हमने ले लिया है BBQ sauce, तो दो खाने के चम्मच ये हम इसके अंदर डाल देते हैं। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप इसकी जगह chilli garlic sauce या फिर केचप वगैरह भी इसके अंदर डाल सकते हैं। ये टमाटो सॉस जो होता है वो भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो peri peri का सॉस हमारा रेडी हो गया है। अब chicken भी हमारी marinate हो गई है।
तो अब हम इसको कुक कर लेते हैं। तो पैन के अंदर हमने डाल दिया है दो खाने के चम्मच cooking oil और जो हमारे ये chicken के पीस हैं, इनको हम मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। Boneless chicken है, बहुत ज़्यादा बड़े पीस भी नहीं है इसके, तो बहुत जल्दी कुक हो जाएगी। मीडियम फ्लेम पे इसको कुक करना है जब तक कि दोनों तरफ से इसके ऊपर बहुत अच्छा सा कलर नहीं आ जाता। तो अगर आपको peri peri chicken bites की रेसिपी पसंद आ रही है और चैनल पे आप नए भी हैं और अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबाना हरगिज़ ना भूला करें। इससे फ्यूचर में हम जितनी भी रेसिपीज़ को अपलोड करेंगे वो आपको बआसानी देखने को मिल सकेंगी। तो इसको दोनों तरफ से पलट के अच्छे तरीके से कुक कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर ही। बहुत अच्छा सा गोल्डन सा कलर आना शुरू हो गया इसके ऊपर। बहुत ही मज़ेदार सी हमारी ये रेसिपी तैयार हो रही है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपके घर में कोई छोटी मोटी सी दावत है या फिर कोई गेस्ट वगैरह आ रहे हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह ज़रूर पसंद आएगी। रेसिपी बहुत ही यमी सी बनके तैयार होती है ये। तो दोनों तरफ से अच्छे तरीके से इसको हम कर रहे हैं कुक। तो तकरीबन छः से सात मिनट लगेंगे इंशाल्लाह। और ये देखें chicken हमारी हो चुकी है कुक और हमने एक कोयला ले लिया जिसको कि हमने देखा लिया था। थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर फ्लेवर लाने के लिए हमने इसके अंदर कोयला रखा है, थोड़ा सा घी इसके ऊपर डाल दिया है और पैन को कर दिया है कवर ताकि तमाम स्मोक अंदर रहे और बहुत मज़ेदार सा स्मोकी सा फ्लेवर आ जाए इसके अंदर। तो तकरीबन पाँच मिनट के बाद देखें हमारा ये बहुत ही मज़ेदार सा यमी सा chicken peri peri bites जो है रेडी हो चुका है। तो अब इसको सर्विंग के लिए हम प्लेट में निकाल लेते हैं। बहुत ही यमी लग रहा है ना देखने में। जो सॉस हमारा तैयार है वो ऊपर से हम इसके डाल देंगे तो इस तरह से बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी हमारी तैयार हो जाएगी। देखने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है और खाने में भी इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा पसंद आएगी अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में हमें बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। ऊपर से इसके हमने डाल दिया है peri peri sauce. तो ये बहुत ही यमी से फ्लेवर वाला हमारा peri peri chicken bites जो है रेडी हो चुका है। बहुत ही यमी लग रहा है देखने में। देखें इसको हम टेस्ट करते हैं फिर आपको बताते हैं कैसा बना है ये। तो बहुत ही यमी सी रेसिपी है ये, बहुत मज़ेदार सा बना है ये। इसके ऊपर जो हमने सॉस डाला है इससे बहुत ही मज़ेदार से इसके ऊपर फ्लेवर आ रहा है। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, इंजॉय कीजिए, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, मज़े मज़े की रेसिपीज़ को ट्राई करते रहिए, इंजॉय करते रहिए। अब हमें इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए, अपने से जुड़े लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।